दोस्तों, आज की वीडियो में हम गर्भवती महिला में लड़का होने के पाँच सटीक और बहुत ही ठोस लक्षणों के बारे में जानकारी देने वाले हैं। ये बहुत ही यूनिक अलग लक्षण है जो आज तक आपने किसी भी यूट्यूब पर नहीं सुने होंगे। दोस्तों, ये लक्षण बहुत ही सटीक माने जाते हैं। अगर इन लक्षणों में से अगर आपको दो या तीन लक्षण भी हैं तो आप काफ़ी हद तक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक लड़का होगा। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बगल में बेल आइकन को ही प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, इस वीडियो में जो हम आपको लक्षण बताने वाले हैं वो देखिए हमारे बड़े बुज़ुर्गों के आधार पर है और साथ ही देखिए अधिकतर गर्भवती महिलाओं में ये लक्षण देखे गए हैं और मेरे भी देखिए दो बेटे हैं और उनके आधार पर मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, सबसे पहला लक्षण है, अगर तीसरे, चौथे और पाँचवें महीने में ये आपको नोटिस करना है कि आपके बच्चे ने जो मूविंग है यानी हलचल कब से शुरू करी है और दिन में कितनी बार वो हलचल करता है। दोस्तों, अगर चौथे महीने के आखिर में और पाँचवें महीने के शुरुआत में या पाँचवें महीने में अगर आपके बच्चे ने हलचल शुरू करी है, अगर वो दिन में देखिए छः से आठ बार मतलब आपको किक करता है, मूविंग करता है, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको आपके बच्चे ने मतलब जो मूविंग है उसकी हलचल है बहुत जल्दी शुरू कर दी है, जैसे तीसरे महीने से शुरू कर दी है, तो ये लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। साथ ही दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि दिन में कितनी बार वो हलचल करता है, यानी छः, सात या आठ बार से ज़्यादा, मतलब इससे ज़्यादा अगर आपको मूविंग फील होती है तो ये लक्षण बेबी गर्ल होने का माना जाता है। दूसरे लक्षण की बात करें तो दोस्तों ये बहुत ही सटीक लक्षण है और ये हमारे बड़े बुजुर्ग बताते हैं। दोस्तों अगर गर्भवती महिला की जो जीभ है, अगर चौथे महीने से, चौथे पाँचवें महीने से अगर आपको उस पर बहुत ज़्यादा जैसे सफ़ेद मैल जमा हुआ दिखाई दे रहा है, सफ़ेद सफ़ेद जीभ दिखाई दे रही है, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, अगर आपको अपने हाथ पैर बहुत ज़्यादा ठंडे मतलब महसूस होते हैं, यानी गर्मियों में भी अगर आपको अपने हाथ पैर ठंडे लगते हैं तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है और ये हमारे अधिकतर मतलब बड़े बुजुर्ग भी बताते हैं और ये लक्षण मेरे में भी हंड्रेड परसेंट दोनों प्रेगनेंसी के टाइम पर था। दोस्तों साथ ही जो हमारे बड़े बुजुर्ग बताते हैं कि अगर गर्भवती महिला के जो एड़ियाँ हैं, पैर हैं, तलवे हैं, अगर बहुत ज़्यादा लाल कलर में या पिंक कलर की हो गई हैं तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अपने शरीर में ये बदलाव दिखाई दे रहे हैं, यानी आपका शरीर का ये अंग काला पड़ने लग गया है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों आंखों के नीचे काले घेरे होना या आपके अपर लिप्स काले हो गए हैं या आपकी जो नाभि है बाहर की तरफ आ गई है या उस पर आपको बहुत ज़्यादा मतलब डार्क दिखाई दे रही है पहले से अपनी नाभि, नाभि लाइन, नाभि का बाहर आना, नाभि का काला पड़ना और आपकी नाभि लाइन का मतलब डार्क होना, ये लक्षण बेबी बॉय होने का माना जाता है।
दोस्तों, अगर आपको अपना फेस भी पहले से मतलब ज़्यादा डल दिखाई दे रहा है, यानी काला दिखाई दे रहा है, आप कोई भी मेकअप करते हैं तो आपके चेहरे पर रौनक नहीं आ रही, मुरझाया मुरझाया सा अगर आपको अपना चेहरा लगता है तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों। अगर आपको पाँचवें छठे महीने से अगर आपकी कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, आपकी रीढ़ की हड्डी में दर्द रहता है, आप कोई भी काम करते हैं, खड़े होते हैं तो आपको बैक पेन होने लगता है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। और ये दर्द अगर आपको डिलीवरी तक रहता है तो ये लक्षण 99% बेबी बॉय होने का ही माना जाता है। दोस्तों, ये लक्षण मेरी प्रेगनेंसी के टाइम पर भी बिल्कुल 100% सही था कि अगर आपको बैक पेन की प्रॉब्लम रहती है, आपकी कमर जैसे बाहर की तरफ दिखाई दे रही है या आपके कूल्हे में ज़्यादा दर्द रहता है, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों, ये खास हमने ठोस लक्षण आपको बताए हैं। अगर इनमें से अगर आपको दो तीन भी अगर आपके अंदर हैं तो आप काफ़ी हद तक अंदाज़ा लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें। आप सभी को जय श्री कृष्ण।